राजधानी दिल्ली में दक्षिण पूर्वी जिले में वाणिज्य उत्सव के अंतर्गत एक्सपोर्ट्स कॉन्क्लेव का आयोजन अमर कॉलोनी लाजपत नगर में किया गया। इस कार्यक्रम में दक्षिणी दिल्ली के सांसद रमेश बिधूड़ी, जिलाधिकारी विश्वेंद्र समेत अन्य विभागों के अधिकारी और जिले के कई एक्सपोर्टर्स शामिल हुए। वहीं इस दौरान जिले के एक्सपोर्टर्स द्वारा अपने प्रोडक्ट की प्रदर्शनी भी लगाई गई। दरअसल ये कार्यक्रम Ministry of Commerce and Industries Bharat सरकार द्वारा किया जा रहा है, जिसको भारत के सभी जिलों में आयोजित करना है। इसी को लेकर दक्षिण पूर्वी जिले में एक्सपोर्टर्स कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया, जिसका मकसद एक्सपोर्टर को लाभ पहुंचाना था और भारत के एक्सपोर्ट को इस वर्ष 400 बिलियन डॉलर तक ले जाने में एक्सपोर्टर्स की मदद करना है। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के तौर पर दक्षिण दिल्ली के सांसद रमेश बिधूड़ी शामिल हुए। बिधूड़ी ने बताया कि भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए भारत सरकार की तरफ से ये कार्यक्रम किया जा रहा है। मोदी सरकार का मकसद है कि युवा नौकरी देने वाला बने और भारत विश्व गुरु बने।
देश के प्रधानमंत्री जी ने देश भर में इस प्रकार के 100 सम्मेलन करने के लिए सभी देश के 700 लगभग डिस्ट्रिक्टों में आयोजन करना है कि बहुत से लोगों को बच्चे पढ़ लिखते हैं, लिख लेते हैं और नौकरी की तलाश में जाते हैं, जबकि उनके अंदर उनको वो कैपेबल हैं कि उनके अंदर वो क्षमता है कि वो अपना कार्यक्रम करने के बाद और 20 लोगों को रोज़गार दे सकते हैं। इस सम्मेलन के माध्यम से, मेले के माध्यम से ऑनरेबल हमारे जो डीएम साहब हैं उनके सहयोग से, सभी एसडीएम के सहयोग से जो है कि इंडस्ट्रिस्ट हैं उनको तो ज्ञान प्राप्त है पहले से ही, लेकिन वो और लोगों को ज्ञान दे दें। और इसी प्रकार की हमारी जो और संस्थाएं हैं भारत सरकार के उपक्रम के रूप से लंबे समय से मार्गदर्शन कर रही हैं कि अगर लोन लेना हो तो इसकी श्योरिटी भी भारत सरकार की है, ECGC के द्वारा ले सकते हैं वो। और किस प्रकार से हम प्रोडक्शन एक्सपोर्ट कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, ये ज्ञान लोगों को हो। लीड बैंक के भी हमारे पास प्रतिनिधि हैं, वो भी आए हुए हैं, उन्होंने भी ये जानकारी दी है कि बैंक से भी कोई लोन लेने की दिक्कत है, अगर अपना MSME के माध्यम से व्यापार करें तो वो कर सकते हैं, क्योंकि वो नौकरी मांगने वाले देशवासी ना बने, नौकरी देने वाले बने, ये प्रधानमंत्री जी चाहते हैं।
वहीं जिलाधिकारी विश्वेंद्र ने बताया कि वाणिज्य उत्सव के अंतर्गत एक्सपोर्टर्स कॉन्क्लेव का आयोजन दक्षिण पूर्वी जिले द्वारा लाजपत नगर में किया गया, जहां सभी स्टॉक होल्डर को एक प्लेटफॉर्म पर लाया गया ताकि जो सरकार की स्कीम है उसका लाभ लोगों तक पहुंचाया जा सके और उनको इसके लिए जागरूक किया जा सके।